दोस्तो आज हम लोग बच्चों को दिया जाने वाला ड्रोप मेडिसिन मोनो सॉफ ओ के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे जैसे कि इसके फायदे क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, कौन से कमपनी के या दवा है, इसका कमपोजिशन क्या है, इसका यूज करने क तरीका यानि इसके डोजेज क्या है और इसका प्राइस कितना है, तो दोस्तो वीडियो को प्लेज आप लोग पूरा लास्ट तक देखेगा ता कि हरे एक जिज़ आसानी से समझ में आ सके, तो चलिए दोस्तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, नमस्कार दोस्त इस मेडिसिन में एक सीसी की छोटी सी बोतल रहती है, उसमें ड्राइ दवाई के पौडर रहते हैं, यानि सुखा पौडर रहता है, और साथ में आपको पानी की भी एक छोटी से प्लास्टिक बेक मिल जाती है, आपको उस पानी को ड्राइ पौडर में डाल कर अच्छे से स करते हैं देते हैं तो दोस्तों यह बच्चे को दिया जाने वहला एक Antivioave To अगर बच्चे को लंग्सम हो गया है निमुनिया हो गया है ऐसे दूसरे दवाय के साथ इस आनल आपको को दिया जाता है जैसे अगर किसी बच्चे को भुखार है तो उसे पेरासिटमल के साथ डॉक्टर इस दवाई को देते हैं और दोस्तों ये बच्चों के टाइफाइड बुखार को ठीक करने के लिए बेस्ट एंटिवाइटिक मेडिसिन है इतने सारे इसके यूजेज हो गए दोस्तों और अब हम लोग इसके साइड इफेक्ट के बात करेंगे तो ये तो डोक्टर ही डिसाइड करते हैं कि किस बच्चे को कितना डॉज और कब कब देना है और ये बच्चे के लिंग, बोजन और उम्र पर डिपेंड करता है लेकिन जनरली इसे बच्चे को भोजन या दुद पिलाने के बाद सुबा और सम दोनो टाइम चार से पांच बूंद ड्रोपर की साहता से मूँ में पिलाना है और इस मेडिसन को कंटिन्यू यानि डेली पिलाना है क्योंकि ये दवाए मिक्स करने के बाद 10 दिनों के बाद खराब हो जाता और इसे फिकना पड़ता है दोस्तो अब हम लोग मोनोस आफ और ड्रोप्स के प्रैस के बारे में जानते हैं तो इसका प्रैस 40 रुपिया पर 10 एमिल है ये आपके नजदीकी मेडिकल इस्टोर में आसानी से मिल जाएगा साथ यसे आप ओनलाइन पर्चेस कर सकते हैं कुछ डिसकाउंट के साथ भी मिल जाता है दोस्तो मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग को मोनोस आफ और ड्रोप्स के बारे में हर एक चीज आसानी से समझ में आ गई होगी फिर भी अगर आप लोग के मन में किस तरह का सवाल या सुझावे तो प्लेज कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें हम उसका टैम टो टैम जरूर रिपले करेंगे अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लेज मेरे वीडियो को एक लाइक कर दे साथ इस वीडियो को सेयर करें दूसरे तक पहुँच आएं ताकि ये जनकरी उनको भी मिल सके और मेरे चैनल मेडिसिन इंक्वारियंट हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब कर दे और बेल आकन का दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके तब तक दोस्तों अपलग स्वास्त रहें मस रहें फिर मिल देखने वीडियो के साथ धर्निवाद